नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं आपका दोस्त गौरव सेठी स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल the Indian banker में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे करंट अकाउंट्स कितने टाइप के होते हैं और आपके बिजनेस के लिए कौन सा करंट अकाउंट बेस्ट रहेगा। दोस्तों, वैसे तो अलग-अलग बैंक्स ने अलग-अलग टाइप्स के करंट अकाउंट खोले हैं, लेकिन मेजरली एक बिजनेसमैन जो होता है उसके लिए दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं। सबसे पहला एमएबी, दैट इज जिसे हम कहते हैं मंथली एवरेज बैलेंस, कि कितना पैसा आपको अपने करंट अकाउंट में रखना है कि उसमें पेनल्टी ना लगे। और दूसरी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होती है कैश डिपॉजिट फैसिलिटी या फिर कैश डिपॉजिट अमाउंट। आप एक महीने में कितना कैश डिपॉजिट कर सकते हैं बिना एडिशनल चार्जेस पे किए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं सबसे पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि है हमारे देश का सबसे बड़ा बैंक, कौन-कौन से करंट अकाउंट्स ऑफर कर रहा है। तो दोस्तों मैं आपको लेके चलता हूं मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पे। सबसे पहले दोस्तों हम खोलेंगे गूगल क्रोम। गूगल क्रोम में हम डालेंगे bank dot S B I, B A N K dot S B I, फिर करेंगे एंटर। यहाँ से हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की कॉर्पोरेट साइट पे लॉन्च हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारे सामने दिया हुआ है बिजनेस, पर्सनल, एनआरआई और बिजनेस। अगर आप पर्सनल करंट अकाउंट खोलना चाहते हैं जो कि होता है इंडिविजुअल करंट अकाउंट, तो आपने कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ ब्रांच जाना है, वहाँ से सेविंग बैंक का अकाउंट फॉर्म लेना है, उस फॉर्म को भरना है, उसे इंडिविजुअल अकाउंट ओपनिंग फॉर्म भी कहते हैं। जहाँ पे दिया होगा अकाउंट टाइप, वहाँ पे आपने लिख देना है करंट अकाउंट, या फिर करंट अकाउंट का पहले से ही अगर बॉक्स बना है तो उसको टिक कर देना है, आपका करंट अकाउंट खुल जाएगा। डॉक्यूमेंट्स के नाम पे सिर्फ लगेगा पैन और आधार आपका अपना, जो कि होता है इंडिविजुअल का। अब हम बात करते हैं फर्म का। फर्म्स दोस्तों बहुत सारे टाइप्स की होती हैं, जैसे sole proprietor, Hindu undivided family, H U F, partnership, P V T limited, private limited जैसे कहते हैं, पब्लिक लिमिटेड फर्म, या फिर हो सकती है हमारे society, trust, association of individuals, बहुत सारे टाइप्स की होती है। मैं आपको सब बताऊंगा धीरे धीरे करके, लेकिन हम सबसे पहले देखते हैं कि आपकी फर्म के लिए कौन सा करंट अकाउंट रहेगा बेस्ट। तो आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, हमने खोला बिजनेस। बिजनेस में दोस्तों आपको ऑप्शन मिलेंगे current accounts and CMP services, health care, corporate banking और एसएमई। यहाँ पे हम सीधा आ जाएंगे करंट अकाउंट प्रोडक्ट्स पे, इस पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम येलो कलर से करंट अकाउंट लिखे है, इस पे क्लिक करेंगे। अब देखिए मेरी स्क्रीन पे हर तरह के करंट अकाउंट आ गए हैं। दोस्तों सबसे पहले है शुभारंभ और नीचे लिखा है स्टार्टअप करंट अकाउंट, दूसरा है रेगुलर करंट अकाउंट, तीसरा है गोल्ड और फिर है डायमंड। बेसिकली एक नॉर्मल बिजनेसमैन के लिए इन चारों में से एक ही सूटेड होता है। इसके अलावा दोस्तों जो करंट अकाउंट्स हैं वो है Surabhi current account, platinum top end businessman के लिए है। सुरभि, सुरभि में बेसिकली क्या होता है, आपका जो एडिशनल अमाउंट होता है जो थ्रेशोल्ड के ऊपर का होता है वो अपने आप एफडी में बदल जाता है और उस पर आपको मिलता है रेट ऑफ इंटरेस्ट।
इससे आप इंटरेस्ट कमा सकते हैं। इसके बाद आता है मास्टर Current Account और स्मार्ट Current Account. दोस्तों ये दो तरह के कलेक्शन Current Account है। अगर आपका किसी और बैंक के साथ आपने एक्सपोजर ले रखा है तो बहुत हाई केसेस में ये वाले कलेक्शन Current Account चाहिए होते हैं। इसके बाद दोस्तों स्टेट बैंक हमें ऑफर करता है अड़तिया Current Account. ये होता है जो अड़तिया बेसिकली जो मंडियां होती हैं, जैसे सब्जी मंडी, फल मंडी, वहाँ पे जो फैक्टर्स होते हैं जिनको आड़ती कहते हैं, जो बीच में कमीशन एजेंट्स होते हैं, उनका होता है आड़ती, और उनमें जो है टैक्सेशन भी फ्री होती है, तो उनके लिए एक स्पेसिफिक Current Account बनाया है स्टेट बैंक ने अड़तिया। इसके बाद है दोस्तों पावर ज्योति और पावर ज्योति पीयूएल। ये है कलेक्शन Current अकाउंट्स, जैसे फीस डिपॉजिट करवानी है किसी कॉलेज को या ट्रैफिक पुलिस किसी स्टेट का डिपार्टमेंट है उनको सबसे चालान लेने हैं, तो उनके लिए ये दो हैं। मैं आपको एक बेसिक ओवरव्यू दे रहा हूँ और उसके बाद हम बात करेंगे बिजनेसमैन के लिए, या आप नॉर्मल टीचर हैं, चार्टेड अकाउंटेंट हैं, डॉक्टर हैं, आपके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा। और दोस्तों एक और इनका होता है रेरा। रेरा होता है रियल एस्टेट Current Account. ये जो डेवलपर्स हैं, जो प्रॉपर जिन्होंने रेरा नंबर ले रखा है, जैसे पारसनाथ हो गए या अपना हीरानंदानी हो गए, रहेजा हो गए, ये सब जब अकाउंट खोलते हैं, Current Account खोलते हैं, तो रेरा से एसोसिएटेड Current Account खोलते हैं। अब दोस्तों हम आते हैं काम की बात पे, जो सबसे पहले है शुभारंभ। दोस्तों स्टेट बैंक का जो Current Account है, जो जीरो बैलेंस Current Account है, उसे कहते हैं शुभारंभ। हम शुभारंभ में देखते हैं क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं इसके। सबसे पहले दोस्तों कंपनी इन तीनों में से एक होनी चाहिए, private limited company, limited liability partnership या फिर रजिस्टर्ड पार्टनरशिप फर्म। ये पहली इसकी एलिजिबिलिटी है। और दूसरी है इसके पास स्टार्टअप सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिसे हम सीओआर कहते हैं, startup certificate of recognition by ministry of corporate commerce and industry by government of India. अगर आपके पास ये सर्टिफिकेट है तो आप स्टार्टअप Current Account खोल सकते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं फीचर्स की। सबसे पहला जो इसका फीचर है दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट फीचर वो है zero M A B for first year. आप पहले साल में अगर अपने अकाउंट में एक रुपया भी नहीं रखेंगे, क्योंकि स्टार्टअप है, शायद हो सकता है पहले साल में जेब से पैसा खर्चना पड़े, उस केस में अगर आप जीरो पैसे रखते हैं अपने bank account में, तब भी आपकी कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। दूसरी चीज़ है दोस्तों, इसमें फ्री कैश डिपॉजिट जो है पर मंथ पंद्रह लाख रुपए की है। पंद्रह लाख तक का जो कैश है आप किसी भी ब्रांच में जाके या किसी भी, अ, मशीन के थ्रू, जो मशीन्स होते हैं, ग्रीन चैनल्स होते हैं, कैश डिपॉजिट मशीन्स होती है, उनके थ्रू आप एक्सेस कर सकते हो और डिपॉजिट कर सकते हो, आपका कोई चार्ज नहीं लगेगा। उसके बाद दोस्तों इसमें फ्री हंड्रेड चेक लीव्स है पर मंथ, साल की बारह सौ चेक लीव्स हो गई, बहुत होती हैं। टेन डी डी या फिर बैंकर्स चेक आपको फ्री मिलते हैं per month. Free POS machine installation, हाँ ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। आजकल हर छोटा बड़ा जो बिजनेस है उसमें आपको पॉस मशीन चाहिए होती है। वैसे तो Q R, Q R code का भी ज़माना है, लेकिन कार्ड स्कैनिंग के लिए जो है पॉस मशीन लगती है, वो इसमें फ्री रहेगी उसकी इंस्टॉलेशन। उसके बाद दोस्तों जो पॉस मशीन का मंथली रेंटल है उस पर स्ट्रेट अवे आपको ट्वेंटी परसेंट उसकी फीस में कंसेशन मिल जाएगा, ये भी एक खासियत है। नेक्स्ट है cash deposit at non home branch up to five lakhs per day. पाँच लाख तक का आप किसी, अब जैसे मान लीजिए मैंने रोहिणी में मेरा बिजनेस है और रोहिणी सेक्टर पंद्रह में मैंने अपना अकाउंट खोला, लेकिन मुझे कहीं और से कैश डिपॉजिट करना है, मान लीजिए मुझे करोल बाग में कैश डिपॉजिट करना है, तो वहाँ पे भी मैं डेली पाँच लाख रुपए तक का कैश डिपॉजिट कर सकता हूँ। नेक्स्ट है free pride business debit card और insta deposit card. Pride business debit card जो है इसके साथ में फ्री मिलता है। दो कार्ड्स होते हैं, एक होता है प्राइड और एक होता है प्रीमियम। एक में एक लाख रुपए तक की लिमिट होती है कैश विड्रॉल की और दूसरे में दो लाख रुपए तक की लिमिट होती है कैश विड्रॉल की। जिसमें एक लाख है उसे कहते हैं प्राइड, जिसमें दो लाख है उसे कहते हैं प्रीमियम। इस पे दोस्तों हम एक अलग से वीडियो भी बनाएंगे। अभी हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट Current Account प्रोडक्ट पे। तो आपने स्टार्टअप Current Account शुभारंभ समझ लिया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट है दोस्तों रेगुलर Current Account. सबसे ज्यादा चलने वाला स्टेट बैंक का जो Current Account है वो है रेगुलर Current Account, जिसमें एमएबी है सिर्फ और सिर्फ पांच हजार। अच्छा दोस्तों, मैं आपको एक बड़े मजे की बात बताऊं, किसी भी बैंक के आप Current Account खोल के देख लो, सब में क्या लिखा होता है, या तो टेन टाइम्स ऑफ एमएबी जो कैश डिपॉजिट है। मान लीजिए अगर आपने दस हजार रुपये उनके अकाउंट में रखे हैं तो टेन टाइम्स हो गया वन लाख, तो वन लाख तक का वो आपको फ्री कैश डिपॉजिट देते हैं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ स्टेट बैंक का रेगुलर Current Account ऐसा है जो आपको देता है हंड्रेड टाइम्स ऑफ एमएबी, और किसी बैंक में इतना दम नहीं है दोस्तों कि आपको हंड्रेड टाइम्स दे दे। देखिए हम खोल के देखते हैं रेगुलर Current Account. देखिए सबसे पहले है दोस्तों फीचर्स Benefits में लो मंथली एवरेज बैलेंस। पाँच हजार पे गिने चुने हिंदुस्तान में एक या दो बैंक होंगे जो आपको पाँच हजार रुपये के एमएबी में Current Account देते हैं। और प्राइवेट वेबसाइट्स के चक्करों में मत पड़ना, जो कंपैरेटिव एनालिसिस है मैं आपको उनका भी सच दिखाऊंगा, वो स्टेट बैंक के लेटेस्ट प्रोडक्ट्स दिखाते ही नहीं है, ताकि आप प्राइवेट बैंकों के चक्कर में फंसें और आपका खून पसीने का जो मेहनत की इनकम है वो चली जाए उनके चार्जेस में। देखिए सबसे पहले लो मंथली एवरेज बैलेंस पाँच हज़ार रुपये सिर्फ, और उसी के एवरेज में उसी के अगेंस्ट आपको मिल रहा है free cash deposit up to five lakh per month. Five lakh per month का मतलब सीधा हो गया दोस्तों हंड्रेड टाइम्स, हंड्रेड गुना ऑफ एमएबी आपको मिल रहा है कैश डिपॉजिट फ्री। कन्वीनियंस आपको मिल रही है बाईस हज़ार से ज़्यादा ब्रांचेस की। Free cash withdrawal and home branch पे, जो आपकी ब्रांच है जहां अकाउंट खुला हुआ है, फ्री आप कैश विड्रॉ कर सकते हैं, आपका अपना पैसा है। इसके साथ आपको सी I N भी मिलती है, N E F T R T G S free है through internet banking and mobile banking, unlimited आप कर सकते हैं। और फिफ्टी मंथली चेक लीव्स मिलते हैं पर मंथ। फिफ्टी मंथली का मतलब हो गया छः सौ साल के, तो एक छोटे बिजनेसमैन के लिए fifty per month is enough. Next दोस्तों हम देखते हैं जो नेक्स्ट है हमारा रेगुलर के बाद अगर आपकी एक छोटी दुकान है तो आप रेगुलर खुलवा सकते हैं, अगर आपको कम एमएबी का बोझ चाहिए तो आप रेगुलर खुलवा सकते हैं। अब आपका बिजनेस है थोड़ा सा बड़ा, कैश आता है ज़्यादा, जैसे आपका फूड जॉइंट हो सकता है, आपका कोई छोटा ट्रेडिंग बिजनेस हो सकता है, जिसमें मैं कह सकता हूँ 25 लाख तक का कैश आ जाता है महीने के महीने। वैसे तो भगवान करे आपके धंधे में बरकत हो और करोड़ों अरबों का कैश आए, लेकिन हम मान लेते हैं अभी आपका आ रहा है 25 लाख तक का कैश। तो दोस्तों उसमें देखिए मंथली एवरेज बैलेंस जो है इसमें आपको गोल्ड Current Account में है एक लाख रुपए। आपको एक लाख रुपए किसी भी समय अपने अकाउंट में रखने हैं। उसके बदले में बैंक आपको क्या फैसिलिटीज देता है? सबसे पहले 25 लाख रुपए तक का पर मंथ का फ्री कैश डिपॉजिट आप किसी भी चैनल से किसी भी ब्रांच में कर सकते हैं। 300 multi city cheque leaves per month, मतलब दोस्तों 3600 चेक लीव्स आपको सालाना मिल रही हैं। उसके बाद फ्री आरटीजीएस एनईएफटी, चाहे आप मोबाइल बैंकिंग से करें, चाहे आप इंटरनेट बैंकिंग से करें, चाहे आप ब्रांच जाके करें। 50 डिमांड ड्राफ्ट पर मंथ, मतलब 600 डिमांड ड्राफ्ट आप बनवा सकते हैं साल के। फ्री कैश विड्रॉल ये सेम है, और सीआईएनबी का साथ तो आपके पास है ही। अच्छा दोस्तों, मैं आपको ना एक बड़ी पते की चीज़ बताता हूँ जो कोई नहीं बताएगा। हम एक बार क्लिक करते हैं चार्जेस पे। देखिए चार्जेस में जब हम दोस्तों आ गए तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं जो एक्स्ट्रा चार्ज है चेकबुक का, चेक लीव का, वो है तीन रुपये पर चेक, ठीक है। और उससे भी इंपॉर्टेंट है, अगर आपकी 25 लाख की लिमिट एग्जॉस्ट हो जाती है, मान लीजिए आ गए 30 लाख, 35 लाख, 40 लाख, तो फिर कितना एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा वो मैं आपको बताता हूं। देखिए यहां पे लिखा हुआ है free up to 25 lakh per month, 25 lakh तक का फ्री है, inclusive of CDM, recycler, GCC, non home branch, ये सारे आपके चैनल्स हैं जहां से आप कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। There after only 75 पैसा पर थाउजेंड, 75 पैसा पर थाउजेंड का मतलब है दोस्तों हज़ार रुपये अगर आप कैश डिपॉजिट करते हैं तो सिर्फ 0.75 पैसा। बाकी बैंक्स में ये जो अमाउंट है ये दो रुपये, तीन रुपये, चार रुपये तक की जाती है। आप सोचिए सिर्फ 75 पैसा, वन फोर्थ नहीं, वन फिफ्थ नहीं, वन सिक्स्थ है बाकी बैंक्स के चार्जेस का। तो इस हिसाब से देखा जाए तो लाख रुपए पे आपको सिर्फ और सिर्फ पचहत्तर रुपए देने हैं, which is very nominal in comparison to other banks. अच्छा, मिनिमम आपके लगेंगे पचास रुपए प्लस जीएसटी और मैक्सिमम आपका जाएगा बीस हजार तक, ठीक है। ये है इसके कुछ मेजर चार्जेस। एक चीज़ की हम और बात कर लेते हैं जो कि है अकाउंट कीपिंग चार्जेस। साल में एक बार आपको फाइव फिफ्टी रुपीज़ का अकाउंट कीपिंग चार्ज लगेगा, जो एक नॉर्मल ऑपरेशनल कॉस्ट होती है। नॉन एमएबी, अगर आप मंथली बैलेंस नहीं रखे हैं, लाख रुपए से कम रखते हैं, तो दो हज़ार रुपये का आपका जी पेनल्टी लगेगा। तो ये चीज़ आपको बहुत ध्यान में रखनी है कि आपने अगर जो भी वेरिएंट लिया है उसके हिसाब से आप एमएबी ज़रूर रखें। दोस्तों इसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट वेरिएंट पे, जो कि है डायमंड। तो देखते हैं डायमंड में क्या है। डायमंड दोस्तों बेसिकली मैं हमको हमेशा कहता हूँ, कभी भी फीचर्स को देख के आप अकाउंट वेरिएंट चूज़ मत कीजिए, आप हमेशा चूज़ कीजिए अपने बिजनेस को देख के। कहीं ऐसा ना हो कि लालच में हम बहुत बड़ा Current Account खुलवा लें लेकिन हमारे लिए मंथली एवरेज बैलेंस रखना मुश्किल हो जाए। तो जितना पैसा आप रख के आंखें बंद कर सकते हो कि हाँ भाई इतना तो मेरा खाते में पड़ा रहेगा, वो अकाउंट लें, ज़िंदगी में हमेशा खुश रहेंगे। और दूसरी चीज़, वो फैसिलिटीज़ लें जिसमें आपको कम से कम बैंक जाना पड़े, कम से कम ब्रांच जाना पड़े, क्योंकि जितना टाइम आप ब्रांच में वेस्ट करेंगे वही टाइम आप गल्ले पे बैठ के या धंधे पे बैठ के नई स्ट्रैटेजीज बना सकते हैं और बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। तो देखते हैं क्या है खास दोस्तों डायमंड Current Account में। ये Current Account बेसिकली है एलीट बिजनेसमैन के लिए, जिनका बड़ा बिजनेस होता है, लार्ज ट्रेडर्स के लिए, प्रोफेशनल्स के लिए, जिनकी पेमेंट्स और कलेक्शन जो है बहुत ज़्यादा होती है। आप देखिए इसमें मंथली एवरेज बैलेंस जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो है पाँच लाख रुपए। आपको महीने का पाँच लाख रुपए एवरेज बैलेंस रखना है। अच्छा दोस्तों, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, कभी खुदा ना खास्ता मुझे पैसे की ज़रूरत पड़ गई तो उस केस में आप ये पैसा निकाल भी सकते हैं या पैसा आप ही का है, कोई इसमें चार्जेस नहीं लगेंगे। बस आप यूं कीजिएगा कि अगर मान लीजिए आपने एक दिन के लिए पाँच लाख रुपए निकाल भी लिए तो भी आप थोड़ा ज़्यादा पैसा डाल दें जिससे कि जो एवरेज है वो पाँच लाख या पाँच लाख से ऊपर रहे, जिससे आपकी पेनल्टी बिल्कुल ना लगे। तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि जो डायमंड Current Account का एमएबी है वो है पाँच लाख रुपए और आपको कैश डिपॉजिट इसमें मिलता है एक करोड़ रुपए तक का। मतलब कि अगर आप बाकी बैंक की तुलना में देखो जहां वो 10 से 12 गुना का एमएबी का जो इनटू है जिसको वो दे रहे हैं cash deposit free, State Bank of India diamond current account में आपको देता है 20 टाइम्स। पाँच लाख रुपए आप रखते हैं और एक करोड़ तक आप फ्री में जमा करवा सकते हैं। बाकी चीज़ें दोस्तों इस Current Account में मैक्सिमम फ्री रहती हैं। अनलिमिटेड कैश विड्रॉल है, unlimited RTGS, NEFT, unlimited demand drafts, 700 multi city cheque leaves आपको पर मंथ मिलेंगी। 700 बहुत होती हैं दोस्तों, 700 के हिसाब से हो गया सात हज़ार चौरासी सौ, एटी फोर हंड्रेड चेकबुक्स आपको महीने, अ, साल की मिलती हैं, जो कि मेरे ख्याल से बहुत है। उसके बाद सब कुछ आपको बाकी चीज़ें फ्री मिलती है, सिर्फ और सिर्फ कैपिंग है कैश डिपॉजिट लिमिट पे। इसके बाद दोस्तों हम आते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के सबसे प्रीमियम Current Account पे। आप बताइए मुझे सबसे प्रीमियम कौन सा है, कमेंट बॉक्स में अभी बताइए, फिर मैं आपको बताता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सबसे प्रीमियम Current Account है प्लैटिनम Current Account. हमने प्लैटिनम पे क्लिक किया, देखिए ये उन कस्टमर्स के लिए है जो अपने बिजनेस में खुद को बेस्ट से बेस्ट सर्विस देना चाहते हैं, उनके लिए है प्लैटिनम Current Account. ये कन्वीनियंट है और साथ में बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है। आप दोस्तों किसी भी बैंक की चार्जेस शीट उठा के देख लीजिए, मैं दावे के साथ कहता हूँ स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के चार्जेस उससे बहुत कम होंगे।
इसमें हम देखते हैं मंथली एवरेज बैलेंस रहेगा दस लाख रुपए पर मंथ, टेन लाख रुपीस। और इसके एवज में, इसके अगेंस्ट जो आपको फ्री कैश डिपॉजिट मिलती है लिमिट, वो है दो करोड़ रुपए पर मंथ की। अगर दोस्तों आप दो करोड़ रुपए तक का सिर्फ कैश डिपॉजिट करते हैं ब्रांच में या बैंक में या किसी भी चैनल के द्वारा, आपका ज़ीरो रुपये पेनल्टी लगेगा, ज़ीरो रुपये चार्ज लगेगा, कोई चार्जेस नहीं है। तो यहाँ पे हम देखेंगे तो फिर से ट्वेंटी गुना of M A B, twenty times of M A B आप फ्री में डिपॉजिट कर सकते हैं। उसके बाद unlimited cash withdrawal, unlimited N E F T, R T G S, every other thing is unlimited. अच्छा, दो चीज़ें और, एक प्लेटिनम में और डायमंड में आपको जो डेबिट कार्ड मिलेगा फ्री में, वो मिलेगा फर्स्ट ईयर की उसकी सर्विस चार्ज फ्री रहती है जो कि है थ्री हंड्रेड रुपीज़। आपको मिलेगा इसमें प्रीमियम, जिसमें आप दो लाख रुपए तक का कैश विड्रॉल कर सकते हो। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जो उसके साथ जुड़े हुए हैं, जैसे कि थेफ्ट इंश्योरेंस है और अलग-अलग तरीके की इंश्योरेंस है जो सब आपको फ्री में मिलती हैं। तो दोस्तों प्लेटिनम में हमने समझा डेबिट कार्ड प्रीमियम वाला फ्री है, बाकी सारी चीज़ें अनलिमिटेड फ्री हैं। मल्टी सिटी चेक लीव्स पंद्रह सौ रुपये हैं पर मंथ की, पंद्रह सौ मल्टी सिटी चेक लीव्स हैं पर मंथ, और कैश डिपॉजिट है दो करोड़। अब दोस्तों मैं आपको एक बड़ी सही चीज़ बताता हूँ, अगर अभी भी आप डिसाइड नहीं कर पा रहे कि हमें कौन सा Current Account अपने लिए लेना है, तो बहुत खूबसूरत सी एक स्क्रीन है Current Account स्क्रीन पे, जिसे हम कहते हैं कंपेयर Current Account. आप देखिए कंपेयर Current Account, इस पे हम क्लिक करेंगे। इस पे दोस्तों आप देख सकते हैं फीचर्स, उसके सामने है current account variant, regular, gold, diamond, platinum, तीनों का दिया हुआ है five thousand, ten thousand, one lakh, five lakh, ten lakh, और इनके अगेंस्ट जो जो इनके फीचर्स हैं वो भी दिए हैं। तो इसके बाद हम बात करते हैं कैश पिकअप फैसिलिटी की। यहाँ पे आपको चारों वेरिएंट्स में कैश पिकअप फैसिलिटी मिलेगी। केस टू केस बेसिस पे आपको उसमें जो भी कन्वीनियंस मिलना होगा वो मिल जाएगा। उसके बाद cash deposit limit at non home branch one lakh rupees है रेगुलर में, और बाकी सब में two two lakh rupees per day है। फ्री चेक लीव्स है फिफ्टी रेगुलर में, थ्री हंड्रेड गोल्ड, सेवन हंड्रेड आपका डायमंड में और फिफ्टीन हंड्रेड प्लैटिनम में। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आप देख सकते हैं कंपैरिजन में, और उस हिसाब से अपना आप Current Account चूज कर सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो है charges of non maintaining minimum MAB. अगर आप उतना पैसा नहीं रख सकते जो एमएबी में लिखा गया है तो क्या चार्जेस लगेंगे? रेगुलर में दोस्तों पाँच सौ, डायम गोल्ड में लगेंगे आपके दो हज़ार रुपये पर मंथ, टू थाउजेंड। अच्छा, डायमंड में जो है फोर थाउजेंड रुपीज़ लगेंगे अगर आपने आपका जो एमएबी है जो आपको पाँच लाख रुपए रखना था, अगर आप ढाई लाख से कम रखते हैं तो आपका जो एमएबी का चार्जेस लगेगा, पेनल्टी लगेगी, वो है चार हज़ार। अगर आप ढाई लाख से ज़्यादा रखते हैं और पाँच लाख से कम रखते हैं तो आपकी पेनल्टी लगेगी दो हज़ार। तो ये बहुत ही डायनामिक तरीके से दिया गया है। और प्लेटिनम की बात करते हैं, प्लेटिनम में दोस्तों अगर आप जिसमें दस लाख रुपए रखते हैं, अगर आप पाँच लाख से कम रखते हैं तो आपकी पेनल्टी लगेगी आठ हज़ार, और अगर पाँच लाख से ज़्यादा रखते हैं और दस लाख से कम रखते हैं तो पेनल्टी लगेगी इस केस में आपकी चार हज़ार। दोस्तों, बाकी सब में जो बाकी चार्जेस हैं वो as per the card rate हैं, एप्लीकेबल है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको बहुत सुविधाजनक रहेगी, आपको बहुत सारी नॉलेज देगी। तो दोस्तों, इसी के साथ हम आते हैं आज के वीडियो के एंड पे। मैं दुआ करता हूँ ये आपकी बहुत हेल्प करेगी जो हमने वीडियो बनाई है, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। और अगर आप चाहते हैं इन करंट अकाउंट्स को मैं बाकी बैंक्स के करंट अकाउंट्स के साथ भी कंपेयर करूं तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। और किन किन चीज़ों पे आप वीडियोस देखना चाहते हैं related to banking, current account, saving bank account, आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए।